हेलो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं ये है राधा का घर और यहाँ भी सुबह का टाइम है। राधा और श्याम यहाँ पर सो रहे हैं। अरे लेकिन ये क्या लगता है श्याम के पापा नहाने की तैयारी कर रहे हैं। चलिए देखते हैं आज की कहानी में क्या होता है।
अरे चलो भाई टॉवल अच्छे से बांध लेता हूँ, जाकर नहा लेता हूँ आज सुबह सुबह। कितना ज्यादा ठंडी है, आज नहाने में तो मजा ही आ जाएगा। अरे देखो तो जरा राधा कैसे सो रही है श्याम के साथ। अरे लेकिन राधा तो सो रही है, कपड़े कब निकाल के देगी मुझे। चलो एक काम करता हूँ, जाकर नहा लेता हूँ, तब तक राधा तो जाग ही जाएगी। चलो अपना बाल्टी ले लेता हूँ। अरे मुझे तो अपने पुराने दिन याद आ गए, कैसे जब हम बॉर्डर पे रहते थे सुबह सुबह नहाने के लिए निकल पड़ते थे सारे दोस्त, कितना मजा आता था। <laughs> अरे अरे ये क्या, यहाँ पर तो पानी भी नहीं है, लगता है मुझे ही लेकर आना पड़ेगा पानी। चलो जाता हूँ, बाल्टी यहीं पर रख देता हूँ। राधा भी ना पानी ही रखना भूल जाती है।
ये बोलकर श्याम के पापा पानी लेने के लिए जाने लगते हैं और यहाँ श्याम के पापा पानी लेकर आ जाते हैं।
अरे कुएं पर कितना ज्यादा भीड़ था, लगता है सभी लोग आज सुबह सुबह नहाने वाले हैं। <laughs> अरे भाई ये पानी कितना ज्यादा ठंडा है, हू, हू, कितना ज्यादा ठंडी लग रहा है।
और फिर तभी यहाँ श्याम भी जाग जाता है। और फिर श्याम उठकर कहीं पर जाने लगता है। अरे लगता है श्याम अपने पापा के पास जा रहा है।
अरे अरे ये क्या, ये तो श्याम है, ये तो यहीं पर आ रहा है। अरे नहीं देखना, अभी लड़का बहुत ही ज्यादा मस्ती करेगा। श्याम बेटा जाकर सो जाओ, मत आओ यहाँ पर। अरे लड़का तो मेरी बात कभी नहीं सुनता है।
और यहाँ श्याम अपने पापा के पास जाने लगता है।
अच्छा श्याम, मैं पहले ही बोल दे रहा हूँ, पानी में हाथ मत डालना, ठीक है ना? पानी बहुत ही ठंडा है, तुम्हें बहुत ही जल्दी सर्दी लग जाती है। अरे अरे ये लड़का भी ना, जो चीज मना करो पहले वही काम करता है। श्याम हाथ निकालो वहां से, हाथ निकालो। अरे ये लड़का भी ना, अभी मैं राधा को बुला दूंगा। चलो जाओ श्याम यहाँ से, मैं तुम्हें कितने बार बोलूं। अरे अरे बेटा डर क्यों रहे हो, मैं तो बस ऐसे ही बोल रहा हूँ, तुम्हें पता है ना तुम्हें कितनी ज्यादा सर्दी लग जाती है और फिर बाद में तुम्हें ही दिक्कत होती है।
और फिर यहाँ श्याम रोने लगता है।
अरे ये क्या श्याम, अब तुम रोने क्यों लगे? चुप हो जाओ बेटा, चुप हो जाओ, वरना तुम्हारी मम्मी आकर मुझे ही डांटेगी। चुप हो जाओ बेटा। अरे मैं क्या करूं? राधा राधा जल्दी आओ, देखो श्याम रो रहा है। राधा उठो जल्दी भाई। अरे ये लड़का भी ना, चुप हो जाओ बेटा।
और यहाँ श्याम अपने पापा की कोई बात नहीं सुनता और लोट लोट कर रोने लगता है। और यहाँ श्याम जमीन पर ही लोट पोट कर अपना सारा कपड़ा गंदा करने लगता है।
अरे श्याम ये क्या कर रहे हो, उठ जाओ बेटा, उठ जाओ। अरे ये लड़का भी ना, अरे देखो तो जरा ये लड़के को कैसे ड्रामा कर रहा है। लड़के का ड्रामा देखकर तो मैं दंग ही रह गया, सोच रहा हूँ बड़े होकर इसे हीरो ही बना दूं। <laughs> अरे राधा जल्दी आओ, देखो तुम्हारा बेटा क्या कर रहा है।
अरे अरे श्याम के पापा मुझे जगा रहे हैं क्या?
हो, अरे क्या हो गया अब इतने सुबह सुबह, चलो जाकर देखती हूँ। वैसे क्या कर रहे हैं श्याम के पापा इतने सुबह सुबह जाकर? हाँ हाँ श्याम के पापा आ रही हूँ। अरे ये क्या, ये तो नहाने के लिए बैठे हैं। अरे श्याम के पापा मुझे आपका तो समझ में आ रहा है, लेकिन ये श्याम क्यों जमीन पर लौट रहा है? क्या बोल दिया फिर से आपने मेरे बेटे को? आप ना हमेशा मेरे बच्चे को रुला देते हो, ऐसा मत कीजिए। क्या मांग रहा था श्याम?
अरे अरे राधा तुम मेरे ऊपर क्यों इल्जाम लगा रही हो? तो श्याम अपने आप ही रो रहा है और लौट रहा है। देखो जरा तुम्हारे बेटे को क्या चाहिए।
अरे श्याम के पापा मैं तो वैसे ही बता सकती हूँ, आपको नहाता हुआ देख श्याम को ही मन ललचा गया होगा और आपके पास आया होगा नहाने के लिए, लेकिन आपने मेरे बेटे को डांट दिया। आ जाओ मेरे बेटे, मेरे पास आ जाओ। देखो तुमने अपने सारे कपड़े गंदे कर लिए हैं, चलो आ जाओ मेरे पास। पापा नहीं नहला रहे हैं तो क्या हुआ, मैं नहलाऊंगी ना तुम्हें। अच्छा चलो। हाँ श्याम के पापा आप मत नहलाइए मेरे बेटे को, हम्म, मैं ही नहला दूंगी अपने बच्चे को।
अच्छा तो ये बात है, श्याम नहाने का जिद कर रहा था, मुझे तो पता ही नहीं चला। <laughs> अच्छा ठीक है जाओ तुम ही नहला दो, वैसे भी श्याम को संभालना मेरी बस की बात नहीं है।
हाँ हाँ श्याम के पापा मुझे पता है श्याम आपकी बात नहीं सुनता है। अच्छा तो ठीक है, मेरा एक काम कर दीजिए तब तक, ये लीजिए श्याम को पकड़िए और उसका कपड़ा आप ही निकाल दो, मैं जाकर सबके कपड़े निकाल लाती हूँ, ठीक है ना? ये लीजिए।
अरे हाँ हाँ लाओ राधा, पकड़ता हूँ श्याम को।
हाँ ये लीजिए, जब तक मैं जाकर सबके कपड़े निकाल लाती हूँ। और फिर यहाँ श्याम भागते भागते कहीं पर जाने लगता है।
अरे अरे श्याम कहाँ पर जा रहे हो, वापस आओ। अरे ये लड़का भी ना कैसे भागते भागते गया, आप राधा मुझे ही डांटेगी, देख लेना। ये माँ बेटे मुझे परेशान करके रखा है।
अरे अरे ये श्याम को क्या हुआ, कहाँ पर जा रहा है भागते भागते? ये लड़का भी ना सच में बहुत ही मस्तीखोर हो गया है।
और
यहाँ श्याम भागते भागते कहीं पर जा रहा होता है।
अरे राधा छोड़ो, अभी आ जाएगा श्याम। वैसे तुम एक काम करो, जाकर पानी भी ले आओ, अब तो श्याम भी नहाने वाला है, यहाँ पर एक भी बाल्टी पानी नहीं था।
अरे हाँ श्याम के बाबा मैं तो भूल ही गई थी रात को पानी भरना। अच्छा ठीक है चलो मैं जाती हूँ जल्दी से।
अरे ये क्या, श्याम कहाँ पर रह गया, आखिर कब से गया हुआ है? ये लड़का भी ना अभी नहाने के लिए इतना उतावला हो रहा था, अब तो गायब ही हो गया। चलो जाकर देख ही लेता हूँ कहाँ पर है ये।
ये बोलकर श्याम के पापा वहां से जाने लगते हैं।
अरे अरे ये क्या, <laughs> अरे श्याम ये तुम क्या पहन के आए हो? <laughs> लगता है तुम मेरी नकल करने की कोशिश कर रहे हो।
और यहाँ श्याम अपने पापा की नकल उतार रहा होता है। अरे ये क्या, श्याम तो सच में बहुत ही ज्यादा प्यारा दिख रहा है। <laughs>
अच्छा चलो मेरे प्यारे बेटे, मेरी गोदी में आ जाओ। <laughs> तुम तो सच में बहुत ज्यादा प्यारे दिख रहे हो मेरा प्यारा श्याम। अरे राधा जल्दी आओ, यहाँ पर देखो तुम्हारा बेटा क्या कर रहा है। <laughs> जल्दी आओ राधा। श्याम तुम सच में बहुत ज्यादा प्यारे दिख रहे हो, जल्दी आओ राधा। अच्छा चलो हम नहाने के लिए तैयार हो जाते हैं श्याम। <laughs>
अरे भाई क्या बात हो गई, श्याम के बाबा तो कुछ ज्यादा ही हंस रहे हैं। चलो मैं भी जाकर देखती हूँ। अरे अरे ये क्या श्याम, ये तुमने क्या पहन के रखा है? <laughs> लगता है तुम अपने पापा की नकल उतारने की कोशिश कर रहे हो। <laughs> कितना प्यारा दिख रहा है मेरा बेटा। श्याम कितना प्यार करता है आपसे। <laughs> कैसे आपकी एक्टिंग उतार रहा है। अच्छा ठीक है, ये लीजिए, मैं पानी ले आई हूँ, अब आप दोनों नहा लीजिए। वैसे पानी बहुत ही ज्यादा ठंडा है, देख लेना नहाते ही आपके मुंह में से धुआं निकलने लगेगा।
और यहाँ श्याम और श्याम के पापा दोनों मिलकर हंसने लगते हैं।
हो, हो। ये दोनों भी ना एकदम एक जैसे ही दिखते हैं। चलो मैं जाती हूँ टब में पानी डाल देती हूँ। वैसे श्याम को सर्दी न लग जाए इतने ठंडी में नहाए वो तो। और यहाँ राधा टब के अंदर पानी डालने लगती है। अरे लगता है और पानी डालना पड़ेगा इसके अंदर। चलो इसे भी डाल देती हूँ। हाँ इतना पानी तो काफी है।
अरे भाई राधा हो गया ये नहीं, देखो तुम्हारा बेटा छटपटा रहा है नहाने के लिए टब के अंदर।
अरे हाँ हाँ श्याम की बाबा बस हो ही गया, थोड़ा झाग बना दो इसके अंदर, श्याम को बहुत ज्यादा पसंद है।
अच्छा ठीक है श्याम, अब तुम जाकर नहाओ और मुझे भी नहाने दो।
हाँ हाँ श्याम के पापा लाइए, मैं श्याम को नहला देती हूँ जल्दी से। मुझे माफ कर दीजिए, लगता है आपने सुबह सुबह ही प्लान बनाया था नहाने का, लेकिन मेरे जैसे देर हो गई। अच्छा चलो श्याम, मैं तुम्हें जल्दी से नहला देती हूँ, बहुत ही ठंडा है पानी। <laughs> लगता है बहुत ही ज्यादा मजा आ रहा है श्याम को। चलो रगड़ रगड़ के नहला देती हूँ। और यहाँ श्याम को बाथ टब के अंदर नहाने में बहुत ज्यादा मजा आ रहा होता है। अरे देखो तो जरा, लगता है श्याम को कुछ ज्यादा ही मजा आ रहा है टब के अंदर नहाने में। <laughs> कितना अच्छा लग रहा है।
अरे हाँ राधा तुम सही बोल रही हो, श्याम को कुछ ज्यादा ही मजा आ रहा है। चलो भाई अब मैं भी नहाना शुरू करता हूँ। सच में पानी तो बहुत ही ज्यादा ठंडा है, कोई बात नहीं अब नहा लेता हूँ। अरे पानी तो सच में बहुत ही ज्यादा ठंडा है, ओ मजा ही आ गया नहाने में। ओ, ठंडे ठंडे पानी में नहाना चाहिए, ओ, कितना अच्छा लग रहा है। अरे राधा देखो साबुन कहाँ पर है, लाओ दे तो मुझको। अरे वाह, आज सुबह सुबह नहाकर मजा ही आ गया, अब तो मैं हमेशा सुबह सुबह ही नहाऊंगा। अरे राधा सही बता रहा हूँ, पानी बहुत ही ज्यादा ठंडा है, अब श्याम को निकाल लो नहलाकर।
अरे हाँ हाँ श्याम की बाबा नहलाकर बस निकालने ही जा रही हूँ श्याम को। चलो श्याम, चलो मैं तुम्हारे ऊपर पानी डाल देती हूँ, मजा आ रहा है ना? <laughs> और यहाँ श्याम को बहुत ज्यादा मजा आ रहा होता है।
अरे राधा देखो मेरा नहाना हो गया, जाओ जल्दी से कपड़े निकाल लाओ, बहुत ही ज्यादा ठंडी लग रही है। श्याम को भी निकालो भाई। अरे लड़के का तो पेट ही नहीं भर रहा है नहाने से। चलो श्याम अब तुम भी निकल जाओ जल्दी से।
अरे हाँ हाँ श्याम के पापा रुकिए, मैं अभी लेकर आती हूँ, आप श्याम को निकाल दीजिए तब तक।
अरे हाँ हाँ राधा चलो आ जाओ श्याम, निकाल आओ वरना तुम्हें सर्दी लग जाएगी। हो, आज तो मजा ही आ गया है ना श्याम नहाने में। हो, हो, अरे अरे अच्छी अच्छी अरे ये क्या लगता है मुझे सर्दी हो गई है।
अच्छी अच्छी।
अरे श्याम तुम तो फिर से मेरी नकल उतारने लगे। हो, हो,
दोस्तों अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। Thank you for watching this video.